नमस्ते friends, Mrs homemaker with new ideas में आपका स्वागत है। एक बार आप मेरे तरीके से कच्चे केले की सब्जी को बनाकर देखें फ्रेंड्स, और पसंद आए तो चैनल में ज़रूर विजिट करें, प्लेलिस्ट चेक करें तथा हो सके तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इस सब्जी को आप पर्व त्योहारों के समय में या भोग के लिए भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। हमने तीन मीडियम साइज़ के केले लिए हैं, दोनों किनारे के टिप को काट दिया है। अब इसे कुकर में डाल देंगे, साथ ही पानी डाल देंगे। इसके अलावा कुछ नहीं डालेंगे। आप चाहे तो पतीले में भी उबाल सकते हैं। अब मीडियम फ्लेम में लगभग दो सीटी तक उबाल लेंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे। तब तक हम मिक्सर जार में एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली काट कर डाल दिया है। साथ ही एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे। अब आठ दस भीगे हुए काजू डाल देंगे, जिसे हमने आधे से एक घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ दिया था। साथ ही एक चम्मच भीगे हुए खसखस को भी डाल देंगे। इससे हमारी ग्रेवी में क्रीमी टेक्सचर आएगा। ये मैं बिना प्याज लहसुन के बना रही हूँ, जिसे हम पर्व त्योहारों में भी बना सकते हैं। अगर आपको प्याज लहसुन डालना हो तो इसी स्टेज में आप मीडियम साइज़ का एक प्याज डाल दें और आठ दस कली लहसुन डालकर एकदम बारीक पेस्ट तैयार कर लें। कुकर ठंडा हो चुका है और उसका प्रेशर निकल चुका है तो हमने केले को निकाल लिया और ठंडा कर लिया है। अब इसे छील कर रख लेंगे। अब इसमें कुछ मसाले पाउडर डालेंगे फ्रेंड्स। मसाले कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अनुसार कर सकते हैं। मैंने मसाले का एकदम छोटा चम्मच लिया है, जिसे मैंने एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच ग्रेटेड अदरक लिया। आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। साथ ही थोड़ी कटी हुई हरी मिर्च और साथ में तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर डाला है। उसके बाद थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालने के बाद धनिया पत्ता डाल देंगे। अब एक से दो चम्मच हम ब्रेड क्रम्स डालेंगे। आप चाहे तो चावल का आटा या मैदा भी डाल सकते हैं। ये हमारे केले की नमी को सोखेंगे फ्रेंड्स, अगर केले में बहुत ज़्यादा पानी है तो। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा बेसन ऐड करेंगे और फिर से मिक्स करेंगे और देखेंगे कि इसके बॉल तैयार हो रहे हैं कि नहीं। मेरे मिश्रण से अच्छी तरह बॉल तैयार हो रहा है तो फ्रेंड्स इसमें और बेसन नहीं मिलाएंगे। अब हाथ धो लेते हैं। इधर कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख देंगे और उधर हम इस मिश्रण से बॉल तैयार करेंगे फ्रेंड्स। हाथों में थोड़ा पानी लगा लेंगे और जैसा आपको छोटा या थोड़ा बड़ा बॉल चाहिए उस अनुसार हम तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह से। अब इसे रखते जाएंगे। तेल अब गर्म हो चुका है, फ्लेम को मीडियम कर देंगे। अब इन तैयार बॉल को हम एक एक करके इसमें डालते जाएंगे। डालने के बाद थोड़ी देर सेट होने देंगे फ्रेंड्स। उसके बाद हम इसे पलटेंगे और उलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। इस तरह से थोड़ा हिलाते रहेंगे फ्रेंड, ताकि अच्छी तरह चारों तरफ से ये सिक जाए। आप देख ही रहे हैं फ्रेंड्स, लगभग तीन मीडियम साइज़ के केले से हमारे आठ बॉल तैयार हुए हैं। अब इन्हें निकाल कर हम साइड में रख देते हैं तथा एक्स्ट्रा तेल निकाल लेते हैं। अब उसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, स्क्रीन पर लिख दूंगी फ्रेंड। उसके बाद हमने काजू और किशमिश डाल दिया है। थोड़ा सा जब फ्राई हो जाए तब इसमें हम कसूरी मेथी डाल देंगे। अगर आपको लगे कि मसाले जलने वाले हैं फ्रेंड्स तो गैस की फ्लेम को इस समय बंद कर दे। उसके बाद सूखे मसाले पाउडर डाल दे, उसे भी मैं स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी। ध्यान रखें तीखी मिर्च पाउडर हमने डाला है तो उसी हिसाब से हम हरी मिर्च डालेंगे। उसके बाद इसमें हम एक चम्मच चीनी डाल देंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आता है मसाले का। मसाले से जब अच्छी खुशबू आने लगे, मसाले जलने नहीं चाहिए, उसके बाद हम तैयार किया हुआ पेस्ट डाल देंगे और मिक्सर जार में थोड़ा गर्म पानी डालकर इसे धोकर डाल देंगे। ध्यान रखिए, हमें गर्म पानी ही डालना है फ्रेंड्स। मीडियम फ्लेम पे मसाले को तब तक भुनेंगे जब तक कि मसाले तेल ना छोड़ दे। उसके बाद इसमें हम ग्रेवी के अनुसार गर्म पानी डाल देंगे। ध्यान रखिए, बॉल्स भी पानी सोखेंगे, इसलिए पानी हल्का सा ज़्यादा डालिएगा। उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल दें और बॉल डाल दें और ढककर सात से दस मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे पकने दें। इसे आप रोटी, पूरी, पराठे या फिर जीरा राइस वगैरह के साथ या फिर अपने मनपसंद खाने में एंजॉय कर सकते हैं फ्रेंड्स। अंत में गैस बंद करने से पहले बहुत सारा धनिया पत्ता, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल दें और साथ ही साथ क्रीम डाल दें। क्रीम ऑप्शनल है फ्रेंड्स। तैयार है कच्चे केले की malaikofta फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही स्वादिष्ट recipe है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।